चटपूजा के दौरान इन नेमों का कर्वी पालन पूरी होगी मनुकामनाई चटपूजा इस साल 20 नवंबर को मनाया जाएगा चटपूजा सूर्य देव की आराधना तथा संतान के सुखी जीवन की कामना के लिए मनाई जाती है इस त्योहार को हर साल कार्थिक मास की शुकिपक्ष की शश्टी तिथी को मनाया जाता है जहां छट पूजा का व्रत 18 तारीक से नहाया खाय के दिन शुरू होगा जिसके बाद इसे छट पूजा के दिन सूर्योदे अर्गे के बाद खुला जाएगा चट पूजा चार दिनों की होती है, इस दौरान व्रत करने वाले लोग 36 घंट तके बिना खाएं की व्रत रखते हैं यह सबसे कठिन व्रत होता है, वेधी विधान से 6 मैया की पूजा की जाती है चट पूजा में बहुत से नियमों का पालन करना होता है, यह व्रत जितना कठिन होता है उतने नहीं इसके नियम भी कठिन होते हैं जानिये चट पूजा के दौरान के नियमों का पालन करना चाहिए, चट पूजा पर इन नियमों का पालन करना चाहिए जो भी व्यक्ति छट पूजा करता है उसे लहसुल और प्याज नहीं खाना होता है माण्यताओं के नुसार in चार दिनों में वर्जट माना जाता है जो भी छट पूजा का व्रत रखता है उसे पलंग या बैट पर नहीं बलकि जमीन पर चादर भिचा कर सोना होता है चट पूजा में साफ सफाई का बहुत ध्यान देना होता है इसलिए कभी भी पूजा के लिए चांदी, स्टी या प्लास्टिक के बर्तन का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए ध्यान रही प्रसाद तयार करते समय कुछ भी नहीं खोना चाहिए जिस जगह पर प्रसाद बन रहा है वहाँ पर किसी को भूजन नहीं करना चाहिए अगर आपने ब्रत रखा है तो बिना सूर्य को अरक्य दिये पानी आप भूजन का सेवन न करें पूजा के समय साफ सुथरे कपड़े पहने पूजा के दौरान फलों का सेवन न करें